यूदर बॉलिवुड में ऐसे कई विद्वा अभीनेतिया हैं जिन्होंने पती के चल बसने के बाद उस्तरा घर बसा कर अपना जीवन सवाल लिया है। पर क्या आप जान दें कि नभीनेतियों में से कई अभीनेतिया तो पती के चले जाने के बाद अकेली ही रह गई। जिनके साथ उनका सुख दुख बाटने वाला भी कोई नहीं है तो आकिरकार कौन-कौन सी वह भी नहीं थी है चलिए आपको उनके बारे में बताते हैं नमबर एक रेखा सदा भार खुबसुत के लाने वाली रेखा ने मैस 36 सार के मर में पती को खोने का दुख जेला है जी हाँ 1990 में दिल्ली के एक बिजनसमैन मुकिशर गरवाल से लेखा की शादी हुई थी लेकिन शादी के 6 मईने बाद दोनों मैंट मैं शुरू हो गई जिसके बाद दोनों ने आपसे सहमती से अलग होने का पैसला लेया लेकिन उससे पहले ही मुकिशर गरवाल ने आत्माहत्या कर ली थी और तब से बिल्कुल अकेली है जाने क्यों लोग मुहबद क्या करते हैं गाने से मशूर अभिनेती लीना चंद्रवरकर ने अपनी जिंदेगी में दो-दो शादिया की थी पहली सिद्धात बंदोद कर नाम के शक्स से जिनके कार अक्सिजन्ट में मौत हो गई उसके बाद ये खुद से 20 साल वड़े किशर कुमार की चौथी पत्नी बनी लेकिन शादी के कुछ साल बाद उनका भी निधन हो गया 37 साल के उमर में ये दो-दो बार विद्वा हो गई नमब तीन शांति प्रिया बॉलिवोड में आई अभी ने थी शांति प्रिया ने 1999 में सिद्धात्रे से विवा किया था जिसके बाद इन्हों ने दो बेटों को भी जनम दिया लेकिन साल 2004 में कारडी का रेस्ट से इनके पती सिद्धात्रे की मौत हो गई और सिफ 35 साल की मर में ये विद्वा हो गई ऐसे में आज भी अपने बच्चों के सारे अपनी जिन्दगी घुजदा आ रही है इशारी समीर मालकन से हुई थी पर बाद में दोनों का तलाग हो गया जिसके बाद आक्ट्रस ने आदे श्रीवास्तव को अपने जीवन साथी सुना लेकिन कैंसल की परती बिमारी इनके दूसरे पती को भी खा गई जिसके बाद ये अपने बच्चों के सारे अकिली ले ग जूले